Hello, good evening my dear friends, मैं शिवम कुमार आपका दोस्त स्वागत करता हूं आपके चैनल GyanXp में। दोस्तों, आज की इस सीरीज़ का पार्ट एट है और इस सीरीज़ में हमने रेलवे NTPC एग्ज़ाम 2016 के जितने भी gk के क्वेश्चंस बने थे उन सभी को डिस्कस किया है। फ्रेंड्स, जो PDF क्वालिटी लो होने के कारण हम लोग सारे क्वेश्चंस आपके लिए टाइप करते हैं, इसलिए आप लोग अपने मन में ये डाउट बिल्कुल ना रखिए कि ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस नहीं हैं। फ्रेंड्स, भरोसा रखिए और एज पॉसिबल जितना बेस्ट हो सकेगा उतना हम करेंगे आपके लिए और कर रहे हैं। और दोस्तों, अगर आपको इसका PDF चाहिए इस वीडियो का तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई हुई है, आप टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए अब हम आपका ज़्यादा टाइम नहीं वेस्ट करेंगे, शुरू करते हैं वीडियो को और देखते हैं पहला क्वेश्चन। और फ्रेंड्स, आपकी डिमांड पे हम कल आपके लिए दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर लेके आएंगे। तो चलिए दोस्तों, अब शुरू करते हैं वीडियो को। पहला प्रश्न है दोस्तों, सिमलीपाल बायो रिजर्व कहाँ स्थित है? My dear friends, Simlipal bio reserve कहाँ स्थित है आपको बताना है। और आज हम क्वेश्चंस जल्दी जल्दी कवर करेंगे जिसमें आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो और सारे क्वेश्चंस जल्दी से कवर हो जाएं। तो my dear friends, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए आप लोग। तो मेरे प्यारे दोस्तों, सिमलीपाल बायो रिजर्व जो है वो स्थित है उड़ीसा में। आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर है। और ये किस लिए फेमस है? तो लाल कपास के लिए फेमस है, रेड सिल्क कॉटन के लिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री है, उड़ीसा। ठीक है फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, अठारह सौ तिरानवे में विश्व की धर्म संघीय संसद में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आए हुए क्वेश्चन हैं, टाइप मैंने अलग से किया है क्योंकि जो क्वेश्चन पेपर में क्वालिटी सही नहीं आती है, इसलिए आप ये ना समझिए कि ये प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस नहीं हैं। तो डियर फ्रेंड्स, ये सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस ही हैं। दोस्तों आपको बताना है कि अठारह सौ तिरानवे में विश्व की धर्म संघीय संसद में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया था? तो डियर फ्रेंड्स, ये किया था स्वामी विवेकानंद जी ने। आपका ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट आंसर है, स्वामी विवेकानंद जी। ठीक है फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, मृदा के अध्ययन का उल्लेख करने के लिए प्रयुक्त शब्द क्या है? दोस्तों सॉइल जो हमारी होती है, इसका अध्ययन करने के लिए कौन सा सुटेबल वर्ड है आपको बताना है। तो डियर फ्रेंड्स, इसे कहते हैं भूमि विज्ञान। ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, भूमि विज्ञान मृदा के अध्ययन का उल्लेख करने के लिए प्रयुक्त वर्ड है। ठीक है फ्रेंड्स, तो दोस्तों काफ़ी जल्दी से क्वेश्चन करेंगे कवर ताकि आपका ज़्यादा टाइम वेस्ट ना हो। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखिए अगला क्वेश्चन, लेकिन आप लोग प्लीज़ पूरा वीडियो देखिएगा, अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि हमें भी सपोर्ट मिले। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है, सदिश राशि का उदाहरण क्या है? दोस्तों वजन, तापमान, वेग और लंबाई में कौन सा सदिश राशि का उदाहरण है आपको बताना है।
तो माय डियर फ्रेंड्स, जो आपका वेग है ये सदिश राशि का उदाहरण है। तो आपका ऑप्शन नंबर थ्री इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्नूकर का खेल कितने गेंदों के साथ खेला जाता है? इंपॉर्टेंट है, आया हुआ। तो माय डियर फ्रेंड्स, जो स्नूकर का खेल है ये खेला जाता है बाईस गेंदों के साथ। ऑप्शन नंबर दो आपका राइट आंसर है। ये गेंद जो है चाइना में फेमस है। ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है, जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जीव विज्ञान की शाखा को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो जीवों के वर्गीकरण से संबंधित जो जीव विज्ञान की शाखा होती है, तो माय डियर फ्रेंड्स, इसको हम कहते हैं वर्गीकरण विज्ञान। आपका ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट आंसर है। इसे हम वर्गीकरण विज्ञान कहते हैं और इसके अंतर्गत जंतु व पौधों का अध्ययन किया जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, क्लियर है ना? चलिए दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, तकला मकान रेगिस्तान कहाँ स्थित है? दोस्तों डेजर्ट से क्वेश्चन है, तो रेगिस्तान, जलप्रपात, इन सबसे क्वेश्चंस आते हैं। अगर आपको इनकी वीडियो अलग से चाहिए, इंपॉर्टेंट जो डेजर्ट हैं, जो जलप्रपात हैं, तो आप कमेंट में बताइए, हम लेके आएंगे। ठीक है फ्रेंड्स, और ये वीडियो आपकी ही डिमांड पे है कि मेरे भाइयों ने कहा था कि सर दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के लिए लेके आइए, कंप्यूटर की भी क्लासेस रेडी हैं और NTPC के लिए भी हम तो पर डे लाते हैं। चलिए दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं लेंगे आपका। तो आपको बताना है कि तकला मकान रेगिस्तान कहाँ स्थित है। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये स्थित है चाइना में। ठीक है, आपका ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल राइट आंसर है। तकला मकान रेगिस्तान चीन में स्थित है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये तो काफ़ी इजी क्वेश्चन है, मेरे सभी भाइयों, मेरे सभी सिस्टर्स को पता होगा। तो डियर फ्रेंड्स, इसका बताइए कि प्याज काटते समय आंखों में जलन पैदा करने वाला कौन सा यौगिक है? दोस्तों जब हम प्याज काटते हैं ना, तो आंखों में, हमारे आइज़ में जलन होने लगती है। तो बताइए ये किस जो है पदार्थ के कारण होता है? तो माय डियर फ्रेंड्स, इसमें सल्फर होता है। इसमें आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर है इस क्वेश्चन का। और अगर आपने ऑप्शन नंबर थ्री चुना है तो बिल्कुल राइट आंसर है आपका। माय डियर फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। दोस्तों फ्रेंडली होके पढ़िए, यहाँ पे ऐसा नहीं है कि टीचर्स ही मतलब जो है, आप लोग बस बेफिक्र टेंशन फ्री होके पढ़िए, एग्जाम तो निकल ही जाएगा आप लोगों का, बस मेहनत करते रहिए। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अगला है, नई दिल्ली को देश की राजधानी कब बनाई गई थी? तो डियर फ्रेंड्स, ये क्वेश्चन आपने कई बार पढ़ा होगा। तो जो नई दिल्ली को देश की राजधानी बनाई गई थी, ये बनाई गई थी सन 1911 में। और 1911 में कब? तो 12 दिसंबर 1911। ठीक है फ्रेंड्स, दोस्तों बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर थ्री है। दोस्तों वीडियो ज़रूर लाइक कीजिएगा, आप लोग लाइक नहीं करते हैं। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए।
प्रश्न है, किसी व्यक्ति के पाचन तंत्र की जांच करने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला यंत्र। दोस्तों ये यंत्र और आविष्कार से भी क्वेश्चन आते हैं जो कि ये आया हुआ है। तो बताना है कि पाचन तंत्र की जांच करने के लिए कौन सा यंत्र इस्तेमाल किया जाता है शॉर्ट में। तो माय डियर फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा कि इसमें जो है एंडोस्कोप का प्रयोग करते हैं। ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, एंडोस्कोप के द्वारा पाचन तंत्र की जांच की जाती है। दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। डियर फ्रेंड्स, अगला और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, विधानसभा के दो सत्रों के बीच अधिकतम कितने माह का अंतराल हो सकता है? दोस्तों विधानसभा में कितने जो है दिनों का अंतराल हो, कितने माह का अंतराल हो सकता है दो सत्रों के बीच? तीन महीने, छः महीने, नौ महीने या बारह महीने? तो डियर फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर बताइए आप लोग। तो माय डियर फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका हो जाएगा छः महीने। विधानसभा के दो सत्रों के बीच अधिकतम सिक्स मंथ का अंतराल हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता है। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर है। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे भाइयों, मेरी सिस्टर्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन तो आपको आंसर ही दिख रहा होगा, लेकिन फिर भी आपको बताना है कि आई आई माफ़ कीजिए आई एस एस का किस आई एस एस किसका संक्षिप्त रूप है। आपको आई एस एस का फुल फॉर्म बताना है। तो ये होता है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन। ठीक है friends, international space station I S S का फुल फॉर्म होता है। ठीक है फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपका अगला क्वेश्चन है, इसमें भी आंसर पता नहीं कैसे क्या है, लेकिन फिर भी इसमें हाईलाइट है। तो डियर फ्रेंड्स, आपको बताना है कि भारत की जल सीमा रेखा कितने देशों से मिलती है? तो ये मिलती है पाँच देशों से। ठीक है फ्रेंड्स, आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर है। याद रखिएगा, भारत की जल सीमा पाँच देशों से मिलती है। फ्रेंड, इसमें आपको आंसर दिख गया है, एग्जाम में नहीं दिखेगा, याद कर लीजिए। डियर फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आया हुआ है और कई बार आया है। दोस्तों क्वेश्चन है, सलारगंज म्यूजियम कहाँ स्थित है? दोस्तों कई बार मैंने क्वेश्चन देखा है, मैंने इसको NTPC के एग्जाम में देखा था और दिल्ली पुलिस कांस्टेबल के भी देखा था दो हज़ार सत्रह में जो हुआ था आपका। तो डियर फ्रेंड्स, सलारगंज म्यूजियम कहाँ है? तो इस क्वेश्चन को अगर आप लोगों ने दोस्तों पढ़ा है तो बिना ऑप्शन बता सकते हैं कि ये हैदराबाद में है। तो फ्रेंड्स, आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर है। सलारगंज म्यूजियम कहाँ है? तो हैदराबाद में, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन। दोस्तों अगला क्वेश्चन है साइंस का। माय डियर फ्रेंड्स, क्वेश्चन है कि मृग तृष्णा मुख्य रूप से प्रकाश के कारण बनता है। दोस्तों जो मृग तृष्णा है तो ये प्रकाश के किसके कारण बनता है? परावर्तन, विसरण, अपवर्तन या पूर्ण आंतरिक परावर्तन। दोस्तों तो ये बनता है पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ठीक है फ्रेंड्स, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर फोर हो जाएगा, पूर्ण आंतरिक परावर्तन। ठीक है माय डियर फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन।
तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा विकल्प नवीकरण ऊर्जा का स्रोत नहीं है? दोस्तों नवीकरण ऊर्जा क्या होता है इसके बारे में जान लेते हैं। तो जिनसे पॉल्यूशन नहीं फैलता है, ठीक है फ्रेंड्स, जिनसे पॉल्यूशन नहीं फैल फैलता है तो वही होता है नवीकरण ऊर्जा। तो इन ऑप्शंस में से अगर आपको कोई भी ऑप्शन मिल जाए तो आपको याद रखना है कि जिनसे पॉल्यूशन लेस हो या नहीं फैलता हो तो उन्हें नवीकरण ऊर्जा कहते हैं। तो माय डियर फ्रेंड्स, इसमें कौन सा ऑप्शन गलत है आपका? सौर बिल्कुल नहीं फैलता है, वायु से नहीं फैलता है, ठीक है फ्रेंड्स, समुद्र की लहरों से बिल्कुल भी नहीं फैलता है, और आपका कोयले से फैलता है, क्योंकि जब कोयले को हम बर्न करते हैं तो इससे जो है हार्मफुल स्मोक निकलता है। तो आपका कोल बिल्कुल राइट आंसर है, ऑप्शन नंबर फोर। ठीक है फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, उसमें तीन क्वेश्चन हाईलाइट हुए थे। और हाँ फ्रेंड्स, इसका PDF आपको मिल जाएगा टेलीग्राम ग्रुप पे, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप लोग ज्वाइन कर लीजिए। दोस्तों अगला क्वेश्चन है, राजाजी राष्ट्रीय पार्क कहाँ है? तो माय डियर फ्रेंड्स, आपको बताना है कि राजाजी राष्ट्रीय पार्क कहाँ है। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये है उत्तराखंड में। ठीक है फ्रेंड्स, आपका ऑप्शन नंबर टू बिल्कुल राइट आंसर है। माय डियर फ्रेंड्स, अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो please brother and sisters, please like the video and support me. दोस्तों अगला क्वेश्चन है, पेरिस्कोप में निम्नलिखित में से किसका प्रयोग किया जाता है? दोस्तों पेरिस्कोप होता है, इसमें से जो है किस लेंस का प्रयोग किया जाता है आपको बताना है। दोस्तों साधारण शीशे का, प्रिज्म का, अवतल लेंस का या उत्तल लेंस का। तो डियर फ्रेंड्स, जो पेरिस्कोप होता है इसमें हम साधारण शीशे का प्रयोग कर किया जाता है। ऑप्शन नंबर एक बिल्कुल राइट आंसर है आपका। पेरिस्कोप में साधारण शीशे का यूज़ होता है, नॉर्मल ग्लास का। डियर फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो अगला क्वेश्चन है, दही में मुख्यतः कौन सा एसिड होता है? इंपॉर्टेंट है, आया हुआ है, पढ़ा भी होगा आपने। तो डियर फ्रेंड्स, जो दही हमारा कर्ड होता है इसमें मुख्य रूप से लैक्टिक एसिड पाया जाता है। ऑप्शन नंबर थ्री आपका राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, लैक्टिक एसिड। रट के जाना है दोस्तों, रट के जाओ, कैसे भी करो, बस एग्जाम निकालो, क्योंकि लोग आपकी सिर्फ सक्सेस देखते हैं, उसके पीछे का कुछ नहीं देखते हो कि आपने कैसे पढ़ा है, रटा है, कुछ भी किया है, बस आपको एग्जाम निकालना है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा नियम गैस से संबंधित नहीं है? दोस्तों कौन सा रूल गैस से संबंधित नहीं है इन चार ऑप्शंस में से? बॉयल के नियम में, जूल के नियम में, चार्ल्स के नियम में या इनमें से कोई नहीं। तो माय डियर फ्रेंड्स, जो जूल का नियम है ये गैस से संबंधित नहीं है। ठीक है फ्रेंड्स, आपका ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, जूल का नियम। ठीक है फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, मानव मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा बुद्धि, स्मृति यानी मेमोरी, माइंड, स्मृति यानी मेमोरी और भावनाओं यानी फीलिंग्स का केंद्र होता है? दोस्तों हमारा कौन सा भाग मस्तिष्क का हमारी बुद्धि यानी कि माइंड, स्मृति, मेमोरी और भावनाओं यानी फीलिंग्स का सेंटर होता है, केंद्र होता है?
तो माय डियर फ्रेंड्स, इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, सेरिब्रम। ठीक है फ्रेंड्स, सेरिब्रम हमारी बुद्धि, स्मृति और भावनाओं का केंद्र होता है। ठीक है फ्रेंड्स, देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, भारत का कौन सा राज्य जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है? जूट का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल या झारखंड? तो माय डियर फ्रेंड्स, जो जूट का सबसे बड़ा उत्पादक है यह है आपका पश्चिम बंगाल। आपका ऑप्शन नंबर थ्री बिल्कुल राइट आंसर है। ठीक है दोस्तों, अब हम बढ़ते हैं इस वीडियो के अगले क्वेश्चन की तरफ। तो डियर फ्रेंड्स, आपका अगला क्वेश्चन है, थॉमस कप निम्नलिखित में से किस खेल से संबंधित है? दोस्तों थॉमस कप जो है ये किस खेल से संबंधित है? ये वीडियो के एग्जाम में पूछा गया था, विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर 2016। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये संबंधित है बैडमिंटन से। ऑप्शन नंबर एक आपको याद रखना है, थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित है। दोस्तों अगला क्वेश्चन देखिए, ये इंपॉर्टेंट है, कंप्यूटर से रिलेटेड क्वेश्चन। तो डियर फ्रेंड्स, क्वेश्चन है, टेलीफोन लाइनों के माध्यम से संचार के लिए कंप्यूटर को कनेक्ट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है, किस डिवाइस का यूज़ करते हैं? तो my dear friend, telephone line के माध्यम से संचार के लिए जो कंप्यूटर को कनेक्ट करने की डिवाइस होती है इसको मॉडेम कहते हैं, यानी कि मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। आपका ऑप्शन नंबर थ्री ही राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से पूर्व दूरसंचार, यहाँ पे थोड़ा मिसप्रिंट है, फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन चैनल का उदाहरण है। ये सही क्वेश्चन है, यहाँ पे फुल होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, तो कौन सा फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन चैनल का उदाहरण है? तो डियर फ्रेंड्स, जो फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन का उदाहरण है ये हमारी टेलीफोन की बातचीत होती है। इसमें दोनों तरफ से जो है सूचनाओं का आदान प्रदान होता है, इसको ही फुल डुप्लेक्स कहते हैं, जिसमें दोनों तरफ से सूचनाओं का कम्युनिकेशन का जो है आदान प्रदान हो। तो आपका ऑप्शन नंबर फोर बिल्कुल राइट आंसर है। फुल डुप्लेक्स कम्युनिकेशन का उदाहरण हमारी टेलीफोन की बातचीत होती है। दोस्तों देखते हैं अगला क्वेश्चन। तो डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, इजी है बट आया हुआ, कि मूली किस एक का उदाहरण है? दोस्तों जो मूली होती है हमारी रेडिश, ये किस चीज़ का उदाहरण है? जड़, कंद, फल या इनमें से कोई नहीं। तो माय डियर फ्रेंड, जो मूली होती है ये जड़ होती है, आपको याद रखना है ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर है, जड़। ठीक है दोस्तों, अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। तो डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है कि पर्यावरण के संदर्भ में सी ई आर किससे संबंधित है? दोस्तों आपको पर्यावरण के संबंध में जो सी ई आर है इसका फुल फॉर्म बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर कौन सा होगा, सी ई आर का फुल फॉर्म। दोस्तों इसका ऑप्शन नंबर एक ही हो जाएगा, सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन। ये सी ई आर का फुल फॉर्म होता है, सर्टिफाइड इमिशन रिडक्शन। ठीक है फ्रेंड्स, अब बढ़ते हैं दोस्तों अगले क्वेश्चन की तरफ।
तो माय डियर फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन है, भारत में ए एस एल वी पहली बार कब इस्तेमाल किया गया था? दोस्तों ये ए एस एल वी सबसे पहले किस सन में इस्तेमाल किया गया था आपको बताना है। तो माय डियर फ्रेंड्स, ये किया गया था आपका ऑप्शन नंबर एक 1988 में। और 1988 में कब? तो जो है 13 जुलाई 1988। और फ्रेंड्स सीधे बता दें मेरा बर्थडे भी होता है 13 जुलाई को, ठीक है फ्रेंड्स, 13 जुलाई। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है फ्रेंड्स, तो इसमें इतने क्वेश्चन थे। तो आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आएगा। काफ़ी जल्दी से मैंने कवर किए हैं। अगर आपको थोड़ा स्लो मोशन में वीडियो चाहिए तो आप उसके लिए बता सकते हैं, तो हम थोड़ा डिटेल, डिटेल में डिस्कस करेंगे। लेकिन फ्रेंड्स आप लोग ही सपोर्ट नहीं कर रहे थे, तो आप लोग पूरा वीडियो नहीं देखते हैं। तो डियर फ्रेंड्स, हमने काफ़ी जल्दी जल्दी क्वेश्चंस कवर किए हैं। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, अगर थोड़ा डिटेल में वीडियो चाहिए हो पहले के जैसे तो कमेंट ज़रूर कीजिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, और PDF के लिए टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, सारे PDF आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वही मिलेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, तब तक के लिए tata, good bye, take care.